हेलो एवरीवन, मैं प्रतिभा चौहान हमारे YouTube channel target for IQ में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम इंडेक्स देखेंगे, ओके। अब आप सोच रहे होंगे इंडेक्स तो मैम ने दो तीन सब्जेक्ट के करा दिए, तो इसमें क्या इंपॉर्टेंट है? इसमें इंपॉर्टेंट है कि हम जो इंडेक्स देखने वाले हैं वो है कॉन्स्टिट्यूशन का इंडेक्स, ठीक है। येस, जनरली लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के इंडेक्स को नहीं देखते हैं, उसे नहीं करते हैं, और आजकल जो है क्वेश्चन इंडेक्स से भी आने लग गए हैं। ये जो वीडियो है वैसे तो सभी के काम आने वाला है, यूपी, राजस्थान और एमपी सभी स्टेट के लिए, बट ये स्पेशली फोकस मैं बच्चों को करना चाहूँगी एपीओ वाले। एपीओ वाले बच्चों जिनका फैब में एग्जाम है, कमर कस लो, क्योंकि आपके सब्जेक्ट हैं बहुत कम, और जब सब्जेक्ट होते हैं कम तो कट ऑफ जाती है ज़्यादा, याद रखना, ठीक है। अच्छा, झारखंड का एग्जाम्पल ले लो, झारखंड में चार ही एक्ट है और वहाँ कट ऑफ बहुत हाई जाती है क्योंकि बच्चे सब रट के बैठे हुए हैं, सब घटना चक्र और प्रतियोगिता क्या होता है वो परीक्षा मंथन सब लगा के बैठे हुए हैं। ऐसे में क्या है, आपका एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है, शेड्यूल से लेकर इंडेक्स तक, ये मैं बता रही हूँ क्योंकि वैसे ग्रुप में तो मैं करवाती हूँ, लेकिन आपको भी ध्यान रखना है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एक्ट जो है उसको तीन पार्ट्स में आप बांट सकते हैं, एक इधर देखिए, दूसरा और तीसरा। पहला जो बात करेगा वो पर्सन और स्टेट से रिलेटेड बात करता है, ठीक है, पर्सन और स्टेट, किसी स्टेट के बीच में और पर्सन के बीच में क्या रिलेशन होगा। फिर दूसरा बात करेगा सेंटर और स्टेट के रिलेशन की बात करेगा। तीसरा बात करेगा यूनियन और स्टेट के रिलेशन की बात करेगा, ठीक है। ये बेयर एक्ट में दिया हुआ है, मेन मेन हेडिंग है इसी तरह से। फिर हम देखते हैं आप पर्टिकुलर पार्ट के अंदर, पहले जो भाग है उसके अंदर हम देखेंगे पार्ट वन है union and state territory. Territory Bharat का जो ये इस तरह से है, ये कैसी टेरिटरी है, कहाँ कहाँ तक बसा हुआ है इंडिया, है ना, वो सारी बात कौन करता है हमारा पार्ट वन जो कि है आर्टिकल वन टू फोर्टीन। उसके बाद हमारा जाता है, अब इसके अंदर इंडिया के अंदर कौन रहेगा, लोग रहेंगे, ये देखिए लोग रहते हैं ना, तो उनको क्या लेनी होती है, सिटीजनशिप, नागरिकता। तो हमारा दूसरा पार्ट हो जाएगा सिटीजनशिप, तो वो है आर्टिकल पाँच से लेकर ग्यारह। अब ये जो लोग हैं, ठीक है, इनको क्या मिलता है, किसी तरह के कुछ राइट्स मिलते हैं, राइट मिलते हैं ना, तभी तो प्रोटेक्ट रहेंगे, वरना कोई भी आ जाएगा और कुछ भी करके भाग जाएगा और ये बैठे रहेंगे। तो इनको मिलते हैं राइट, जिसे कहते हैं फंडामेंटल राइट्स, जो कि है अगला हमारा पार्ट नंबर थ्री, आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक। ये पार्ट नंबर थ्री ये तो सब लोगों को याद होता है। क्यों याद होता है? क्योंकि बहुत बार एग्जाम में आप एलएलबी करते हो तो भी एग्जाम में देखने को मिलता है, एलएलएम में भी एग्जाम को देखने को मिलता है, बार काउंसिल के एग्जाम में देखने को मिलता है, प्री में देखने को मिलता है, हर जगह, है ना। तो ये आपको क्वेश्चन बहुत भली भांति याद होता है। क्यों? क्योंकि जब तक कोई कॉन्सेप्ट एग्जाम में नहीं पूछा जाता तब तक उसकी कोई वैल्यू ही नहीं होती, वो क्या होता है, ऐसे ही पड़ा रहता है, ठीक है। जैसे ही एग्जाम में आ गया उसके बाद क्या होने लग गई, उसकी वैल्यू होने लग जाती है।
तो अब देख लेना, मैं बताऊँगी आगे कौन कौन से किस किस तरह से आने लग गए। फोर्थ आता है डीपीएसपी। डीपीएसपी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आता है और ये कहाँ से प्रोविजन लिया गया है ये भी तरह के पूछते हैं, 36 से 51 तक। फिर नेक्स्ट आएगा फोर ए अमेंडमेंट है, फोर ए देखिए अमेंडमेंट से आया हुआ है, फंडामेंटल ड्यूटीज ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थी, आर्टिकल 51 ए। नेक्स्ट हमारा जो पार्ट टू है वो है सेंट्रल स्टेट का। इसमें देखिए आर्टिकल सॉरी पार्ट फाइव आता है, वो सबसे पहले यूनियन की बात करेगा। भाई राज्यों की अगर सरकारों की बात होगी तो सबसे पहले कौन आएगा, केंद्र सरकार आएगी, यूनियन, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। फिर आता है पार्ट सिक्स, बात करेगा स्टेट की, एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। फिर ये क्या है, ये नहीं है, ये डिलीट हो चुका है। सेवन एट आता है आपका यूनियन टेरिटरी, यूनियन हो गया, स्टेट हो गया, अब कौन सी बचती है, यूनियन टेरिटरीज। इसके आर्टिकल 299 से लेकर 242 तक है। फिर उसके बाद लोकल उसमें आत, आते हैं हम गवर्नेंस में, तो आता है आपके सबसे पहले part number nine panchayat, article 243 से लेकर 243 ओ तक चलेगा ये। फिर नाइन ए आएगा नगर पालिका, 243 पी से लेकर जेड जी तक चलेगा। और फिर आता है आपका लास्ट में आ, part number part nine B, part nine B ये किससे रिलेटेड है, कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड है। अभी बिहार के एग्जाम में कोऑपरेटिव सोसाइटी के गठन का आर्टिकल पूछ लिया गया था। तो देखिए अब आने लग गया ना, आप सब बच्चे इसको पढ़ेंगे। जब तक एग्जाम में नहीं आता तब तक उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। इसी तरह जैसे अब तक जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता, कोई एक जॉब नहीं मिल जाती, तब तक कोई वैल्यू नहीं होती, चाहे कितना भी टैलेंट हो इंसान में, ठीक है। नेक्स्ट है शेड्यूल, उसके बारे में बात करता है किसकी, ट्राइबल एरियाज के बारे में, शेड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरिया के बारे में बात करेगा, वो है पार्ट नंबर टेन जो कि आर्टिकल 244 से लेकर 244 ए तक है। फिर लास्ट में तीसरा पार्ट जो आता है कॉन्स्टिट्यूशन के इंडेक्स का तीसरा पार्ट, जो रिलेशन बताएगा, ठीक है, कैसे कैसे कौन सी सरकार, केंद्र सरकार या राज्य सरकार टैक्स लगाएगी, कौन टैक्स को कलेक्ट करेगी, ये सब बातें कहाँ पे है, थर्ड नंबर के पार्ट में दी गई। तो सबसे पहले स्टार्ट होता है पार्ट नंबर इलेवन, जो कि रिलेशन बिटवीन सेंट्रल और स्टेट, जो ये हेडिंग है ना, बिल्कुल ये हेडिंग का ही पहला पार्ट है, आर्टिकल 245 से लेकर 263। फिर आता है पार्ट नंबर 12 जो कि finance, property, contract and suit की बात करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, 264 से लेकर 300 ए तक। अब जब देखिए ये कॉन्स्टिट्यूशन की जब हम बात कर रहे हैं Bihar Apo के पर्पज से, ओके, क्योंकि एग्जाम आने वाला है उनका, एक से डेढ़ महीने के बाद आपका एग्जाम है। संभावना है कि इसी डेट पर हो जाएगा, बिकॉज ये काफ़ी पुरानी वैकेंसी है, मई में लगभग लगभग एक साल होने वाला है, तो ये अब इसके टलने की संभावना नहीं है। बिहार में काफ़ी एग्जाम हो चुके हैं, तो आप अपना मान के चलिए फैब में है आपका पेपर। सब्जेक्ट कम है, बहुत फोकस रहना है, एक एक चीज़ पढ़नी है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं छोड़ना है। और अगर किसी को लगता है कि भाई उसे थोड़ी सी लेने की ज़रूरत है या उसका कुछ अटक रहा है, किसी पॉइंट वो लटक रहा है, तो उसका क्या है, हमारा बैच भी स्टार्ट हो रहा है। ये होगा बैच थ्री, टू बैच हो चुके हैं, उसमें कोर्स भी हो चुका है और ये बैच स्टार्ट हो रहा है। आप आज से ही इसे ज्वाइन कर सकते हैं, जितनी जल्दी ज्वाइन कर लेंगे उतनी जल्दी मैं इसमें आपके लेक्चर्स प्रोवाइड करवा दूंगी, क्योंकि लेट होंगे, ज्वाइन भी आपको करना है, पढ़ना भी आपको, मेरी तरफ से मटीरियल रेडी है, मुझे तो बस फॉरवर्ड करना है। ओके, तीनों बैच में हम एक जैसा ही पढ़ाते हैं, किसी में ये भी नहीं है कि पहले के बैचेस में कुछ अलग पढ़ाया होगा। और आप जल्दी टाइम पे अपना कोर्स कर लोगे, टाइम पर आप आपका कोर्स हो जाएगा तो आपको रिवीजन में टाइम मिल जाएगा, ठीक है, प्रैक्टिस में टाइम मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका ट्रेड कॉमर्स थर्टीन हो गया, उसके बाद फोर्टीन में आएगा, सॉरी थर्टीन में आता है trade commerce intercourse within territory of India. ये पार्ट पूछा गया था अभी बिहार के एग्जाम में, जो बिहार सीजे का एग्जाम हुआ था उसमें ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। फोर्टीन में आएगा सर्विसेज, फिर आता है फोर्टीन ए अमेंडमेंट से है ट्रिब्यूनल, पंद्रह में आएगा इलेक्शन और सोलह में आता है स्पेशल प्रोविजन, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे लैंग्वेज की। लैंग्वेज से रिलेटेड एक शेड्यूल भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि लैंग्वेज का भारतीय संविधान में कौन सा शेड्यूल है जिसमें ऑफिशियल लैंग्वेज की बात की गई है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप ये भी बता दें कि ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी लैंग्वेज थी और अमेंडमेंट के बाद कितनी ऐड हो गई, तो, तो वाह वाह क्या कहने, मजा आ जाएगा। नेक्स्ट है नाइनटीन, एटीन में आता है इमरजेंसी प्रोविजंस, आपके हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, याद रखिएगा। नाइनटीन में है मिसलेनियस, पार्ट ट्वेंटी जो है वो किसकी बात करता है, पार्ट ट्वेंटी बात करता है आपके अमेंडमेंट की, मेंस का भी यहाँ से क्वेश्चन बनता है। ट्वेंटी वन बात करता है temporary transitional and special provision, और लास्ट में आता है शॉर्ट टाइटल जो हम पढ़ते थे बिल्कुल शुरू से लेकर एंड तक। अभी बिहार में आर्टिकल थ्री नाइन्टी फाइव से बहुत ही घुमा के क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने देखा कॉन्स्टिट्यूशन का इंडेक्स। नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे, उसमें देखूंगी, उसमें हम देखेंगे शेड्यूल को डिटेल में स्टडी करेंगे और हम देखेंगे कौन सा प्रोविजन, बोरोइंग प्रोविजन की बात करेंगे, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो किसी ना किसी कंट्री से लिया गया है, ठीक है। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much. आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और Bihar Apo के लिए आप हमारा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, चाहो तो टेस्ट सीरीज ले सकते हो। अब एक महीना बचा है, फटाफट अगर लग रहा है फीस बहुत नॉमिनल है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, मैं ही उसे पढ़ाऊंगी। और आपको कोई भी डाउट है तो वो आप मुझे वैसे भी पूछ सकते हैं। Okay, thank you so much.